हलो दोस्तों नमस्कार गला मेरा रूंधा हुआ है और बड़ा ही दुख हुआ एक बहुत बुरी खबर है देखें मैं तो अभी मैंने वीडियो बनाना शुरू किया है मुझे कुछ महीने हुए है ठीक है और जिसकी प्रेरणा से मैंने सही बताएं वीडियो बनाना शुरू क हाई किया है सिवानी कुमारी है ठीक है आप सब लोग बहुत अच्छे जानते ह House तो किई बहुत सपूर्द किया मामा जी एक है तो बहुत दिनों से बीमार चल रहे थे तो मुझे पता चला है अभी कुछ समय पहले कि उनके मामा जो है बहुत ज्यादा जो बीमार थे अब वो इस दुनिया में नहीं रहे ठीक है मुझे बहुत बहुत ज्यादा दुख हुआ है ठीक है उनकी प्लेटलेट बहुत ही ज्यादा कम हो गई थी और उनका बुखार बिल्कुल उतर ही नहीं रहा था तो कानपूर में उनका इलाज चल रहा था लेकिन आज डॉक्टर ने उन्हें मतलब कल रात में जो है मैं बोल नहीं पा रहा हूँ कल रात में उन्हें रिफर कर दिया गौालियर के लिए ठीक है तो उन्हें वाँ सिफ्ट कर दिया गया था और शिवानी लोग जो शिवानी कुमारी जी हैं उनकी मामी और उनके मामी के लड़के और अभिशेग जो उनके मैनेजर हैं वो जो है बाई कार गौालियर के लिए निकले थे और गौालियर मतलब होस्पिटल पहुचने के आदा घंटा पहले ही पता चला कि उनके मामा एक इतनी भी हमारी फैमिली YouTube की फैमिली है और जो जो लोग भी YouTube से जुड़े हुए हैं उनके लिए बहुत ही दुख की घड़ी है. ठीक है? उनके मामा ने मैंने देख उनके वीडियो में कि उनके मामा कितना हसाते थे, कितना सपोर्ड करते थे, बहुत ही सीवानी जी को बढ़ा कि वो कमेंट में पामा जी की आत्मा की शान्ती के लिए हाँ प्राहसना जरूर करें तो कमें रेश्ट अजय मंप पी सुनके मामा जी के लिए अवश्य लिखें ताकि जितना हम प्राहशना कर सकते हैं उनके लिए कि उनकी आत्मा को शांती मिले तो दोस्तों एक सची सद्धाजली हम उन्हें अर्पित करेंगे ऐसे ही तो कमेंट मेरे स्टॉप पीस सिवानी जी के मामा के लिए जरूर लिखे और अब मैं क्या कहूं बहुत ही बहुत ज्यादा दुखी हुँ जब से मुझे पता चला है तो दोस्तों कि क्या कहें कि अब कुछ कह नहीं पा रहे हैं तो यहीं से वीडियो पर एंड कर रहे हैं कि अश्क्राइब